लो गाइज इस वीडो में हम लोग जानेंगे मर्चनेवी के बारे में अगर आपको मर्चनेवी जाइन करना है तो आपको दस वी और बारावे के बाद आपको इसे जाइन कर सकते हो इलिजिबिलिटी क्या रहती है मर्चनेवी जाइन करने के लिए कौन से कोर्स होते है वो उसके फीज क्या रहती है, रेंग और सेलेरी आपको क्या मिलती है, ये सारे बते हम लोग इस यूलो में जानेंगे सबसे पहले हम लोग जानेंगे मर्चन नेवी होता क्या है, बहुत सारे लोगों के दीमाग में एस सववल होता है, मर्चन नेवी मतलग गौर्मेंट जाब होता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, मर्चन नेवी गौर्मेंट जाब नहीं होता है, लेकिन सेमी गौर्मेंट हो सकता है, लेकिन प्रॉपर गौर्मेंट जाब नहीं होता है, मर्चन नेवी एक कॉमर्सेल फील्ड है, किस उसी को हम लग मर्चनियू के थे मर्चनियू में अलग-अलग टैप के शिप्स होते हैं जैसे की बल केरियर, कंटेनर, टैंकर, कैटल शिप्स, हॉपशोर, सर्वे वेसल, एटीसी, हिन शिप्स का काम अलग-अलग होता है, बल केर में और, गेहू, सिमेन, कोईला, लाइमस्ट क्रू होते हैं, उनको पूरी तर से ट्रेंद किया जाता है, हाउ टू वर्क ऑन शिप्स, मर्चनियू में, प्रावेट, गोर्मेंट, डोनों कमपनी काम करते हैं, सबसे पहले डिसकस करते हैं, कोर्स के बार में, मर्चेंड नेवी कोर्स आप्र 10 और 12 के बाद आप कैसे जोईन कर सकते हो, अगर बात करें तो 10 के बाद आप कौन सा कोर्स कर सकते हो, सबसे पहले आता है, GP Rating, Diploma in Nautical Science, DNS, NCV Near Coastal Vessel, Commercial Driving, ये सारे कोर्स हैं, जो आप कर सकते ह अगर आपको 10 के बाद जोईन करना चाहते हो, जिनकी कोर्स डूरेशन रेती है 6 months to 1 year, 10 में आपको more than 45% होने चाहिए, कोर्स फिस रेती है 1,80,000 to 3,50,000, उसके लिए आपकी age limit 17 से 25 के बीज में होने चाहिए, आप unmarried होना चाहिए और medical fit होना चाहिए, एक बार आपको बतन चाहता हो, अगर आप 10 के बाद कोई course करके ship join कर लेते हो, तब आपको जो posting होती है, हो officer या top level की नहीं होती है, लेकिन आप day grading, engineering, fitter, cooking department में जोईन कर सकते हो, आपकी वहाँ रहने की खाने पीने की वैवसा सब कुछ free रेती है, medical insurance भी मिलता है, तो चलो बात करते है 12 के बाद आप कौन से course कर सकते हो, 12 के course के बार में बताने से पहले मैं eligibility बतना चाहूंगा, अगर आप 12 के बाद join करना चाहते हो, तो आपके पास chemistry, biology, math होना जरूरी है, aggregate percentage 60 से ज़्यादा होना चाहिए, आपकी age limit 17 से 25 के बीच में होनी चाहिए, unmarit होने चाहिए हो, medical fit होने चाहिए, तो दोस्तो जब आप सारी criteria पूरी करते हो, तब 12 के बाद आप merchandise join करते हो, अगर आप 12 के बाद merchandise join करना है, तो आपको एक entrance exam देनी पड़ेगी जो Indian Maritime University से होती है, एक exam पास होने के बाद Indian Maritime University से aggregate जो college है, उतमें admission लेके बहुत सारे courses होते हैं, उन में से आप कोई course कर सकते हो जैसे की BSc Nautical Science, B Marine Engineering, B Naval Architecture, B Mechanical Engineering, B Harbor Ocean Engineering, B Civil Engineering, B Electrical Engineering, इस सारे कुछ courses है जो आप कर सकते हो, तो चलो बात करता है salary के बारे में जिसके लिए आप वीडियो देख रहे हैं अभी तक, तो दोस्तो ये आपके rank के उपर निर्वर करता है, experience क्या है, company कोन सी है, हर company का salary structure अलग-अलग company, तो दोस्तो अगर आप डेन के बाद ship join करते हो, तब आपकी salary 25,000 से 1,500,000 के बिज में रहती है, rank wise, जैसे कि OS Viper की salary ITB में 900 डॉलर से 11,000 के बिज में रहती है, means Indian currency में 70,000 से 80,000 के बिज में होती है, motor man की salary ITB में 1150 से 1500 के बिज में रहती है, जो Indian currency में 80,000 से 1,10,000 के बिज म रहती है, जो Indian currency में 120,000 से 1,30,000 के बिज में होती है, second cook को salary जाच पे मिलती है, वो 900 डॉलर के बिज में होती है, 65,000 से 75,000 के बिज में होती है, chip cook को शिप पे salary 2,000 डॉलर होती है, जो 1,40,000 से 1,45,000 के आसपास ship पे रहती है, यह जो मैंने ITB company का जो data बता है, यह उपर नीच पे रहती है, एक deck department, दूसरा engine department, इसरा cooking department, यह सब GP rating करने के बाद आपके बाद चॉइस रहती है, और आप select कर सकते हो, बात करते हैं 12 के बाद आप चीप जोइन करते हो, तो आपको क्या rank और salary मिलती है, सबसे पहले बात करते हैं, जब आप deck department जोइन करते हो, तो आपको rank मि यह सकते हो, 3rd officer से 2nd officer प्रमोट हो सकते हो, और 2nd officer चीप अपिसर प्रमोट हो सकते हो, चीप अपिसर से प्रमोट हो के captain बन सकते हो, जिसकी salary रहती है, $8,000 to $12,000 के बिज में रहती है, जो Indian currency में 5,60,000 to $8,40,000 के बिज में रहती है, अब बात करते हैं engine department के, जब आप engine department में आपको बताना चाहूंगा मर्चंड नेव में सालरे हैरे लेकिन उसके लपको कुछ कंडिशन है ते वो फेस करने पड़ेगी जैसे कि आपको घर से दूर रहना पड़ेगा कॉन्ट्रेक्ट जो होते 6-9 मन के बीज में होते उसके बीज में आप सड़नली घर नहीं जा सकते हैं तो आपके फैमिले में कोई सपर में नहीं है तो आप मर्चनेवी जोइन कर सकते हो इसी साब से आप प्लैन कर सकते हो तो ये ती जानके नहीं मर्चनेवी के बारे में हाउ टू जोइन मर्चनेवी आप किस तरह से मर्चनेवी जोइन कर सकते हो सो फ्रेंट अगर आपको ये वीडियो हिल्पू रहा होगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना सब्क्राइब कर लेना चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में टैंक यू